Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? इस वीडियो में हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे पूछ रहा है कि जो हमारी लार्ज स्केल जो dairy farming होती है, विस्तृत दो जो पैमानों पे जो हमारी डेयरी कृषि होती है, वो तभी हमारी पॉसिबल हो चुकी है, हुई है जब हमारा ट्रांसपोर्टेशन का डेवलपमेंट हुआ है, refrigeration का डेवलपमेंट हुआ है। ठीक है, यानी प्रशीतकों और यातायात के साधनों के विकास के बाद ही हमारा लार्ज स्केल जो dairy farming है वो हमारा पॉसिबल हुआ है। इसका क्या कारण है? अब देखो, लार्ज स्केल dairy farming का क्या मतलब है। मान लो आप दूध का उत्पादन कर रहे हो, हमारा एरिया है ए, इस एरिया में दूध का उत्पादन आप कर रहे हो, तो यदि वहाँ पे से दूध को दूसरे मार्केट में बेचने के लिए यदि यातायात के साधन नहीं है, या यहाँ पे प्रशीतकों यानी कि refrigeration की सुविधा नहीं है, refrigeration सुविधा का मतलब है कि दूध तो जल्दी ख़राब हो जाती है, ठीक है, दो चार घंटे में यदि उसको गर्म करके या अच्छे से उसको टेक केयर नहीं किया जाए, दो चार घंटे में ख़राब हो जाती है दूध। ठीक है, तो यहाँ पे यदि refrigeration यानी कि उसकी लाइफ जो बढ़ाने की यदि सुविधा नहीं है या उसको दूर तक मार्केट की बेचने की सुविधा नहीं है, तो बड़े लेवल पे dairy farming क्यों करेंगे? क्योंकि यदि मान लो बहुत ज़्यादा आप dairy farming आप कर रहे हो तो उसको बेचने के लिए मार्केट भी होना चाहिए ना। इस एरिया में आप उगा रहे हो, यहाँ पे dairy farming कर रहे हो, तो इस एरिया में उतनी डिमांड ही नहीं है, उतनी खपत ही नहीं है, तो बड़े स्केल में dairy farming करने का क्या मतलब जब उसका फ़ायदा ही नहीं हो, क्योंकि अल्टीमेट तो प्रॉफिट के लिए करते हैं। ठीक है, तो या यहाँ पे हम कुछ दिनों के लिए रेफ्रिजरेट कर ले, उसको लाइफ उसकी है उसको बढ़ा दे तो मार्केट तक हम पहुँचाया जा सके। इसलिए यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन और refrigeration की ये भी सुविधा उपलब्ध हुई है, तभी हमारा बड़े लेवल की dairy farming हमारा उपलब्ध हो गया है। बड़े लेवल का dairy farming करने का मतलब है कि अपने एरिया में तो बेचना ही, इसके साथ साथ ग्लोबल जो मार्केट है वहाँ तक पहुँच बनाना। अभी आप फ़िलहाल देखोगे तो जो लार्ज स्केल dairy farming है वो आपको यूरोपियन कंट्रीज़ में देखने को मिलेंगे, नॉर्दर्न अमेरिका में, कनाडा में देखने को मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में देखने को मिलेगा। और वहाँ की प्रोडक्ट अभी आप इंडिया की रूरल जो एरिया है वहाँ भी आप देखोगे तो जो डेयरी प्रोडक्ट हैं, जैसे कि आप दूध पाउडर हो गया, वो आपको यूरोपियन वाले जो कंट्रीज से भी दूध पाउडर इंडिया में देखने को मिलते हैं। तो ये हमारा इंडिया में वहाँ से प्रोडक्ट इंडिया में क्यों पहुँच गया? क्योंकि refrigeration उसको आ, वो हमारे पास साधन है, उसको न ख़राब होने के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी है और ट्रांसपोर्टेशन की भी सुविधा उपलब्ध है। इसीलिए लार्ज स्केल जो dairy farming है, जो अदर पार्ट ऑफ वर्ल्ड है, वो हमारा डेवलप्ड हो चुका है। तो यही सब आप इसमें लिख सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank.